बड़ी खबर Kanpur से, जहां पर तैनात I P S officer Surendra Kumar Das ने जहर खाकर खुदकुशी की कोशिश की है। उन्हें गंभीर हालत में अस्पताल रीजेंसी में भर्ती कराया गया है, जहां पर उनका इलाज चल रहा है। सुरेंद्र कुमार दास दो हज़ार चौदह बैच के I P S हैं। उनका ट्रांसफर बीते महीने ही Kanpur में हुआ था। वो यहां एस पी पूर्वी के पद पर तैनात थे। उनकी पत्नी Kanpur मेडिकल कॉलेज में ही डॉक्टर है, लेकिन जहर खाकर खुदकुशी की कोशिश की है। इस घटना के बाद जबरदस्त तरीके से वहां पर रिएक्शन भी मिल रहा है। लेकिन दो हज़ार चौदह बैच के I P S, एक महीने पहले ही उनका ट्रांसफर Kanpur में हुआ था, लेकिन किन परिस्थितियों में जहर खाया, क्यों ये कदम उठाया, ये तमाम सवाल बने हुए हैं। इस पर अभी ऑफिशियली पुलिस की तरफ से कुछ कहा नहीं गया है, लेकिन इसी बीच उन्हें रीजेंसी अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां पर उनका इलाज चल रहा है। हालत गंभीर, लेकिन क्यों ये कदम उठाया, आखिर क्या हुआ था, ये तमाम सवाल अभी बने हुए हैं। इन्वेस्टिगेशन इस घटना का होगा, परिवार से भी पूछताछ होगी। लेकिन एस पी सुरेंद्र कुमार दास के जहर खाने से जबरदस्त सनसनी इस पूरे इलाके में। दो हज़ार चौदह बैच के I P S थे सुरेंद्र दास और एक महीने पहले ही उनका यहां पर ट्रांसफर हुआ था। बीते महीने पहले Kanpur में उनका ट्रांसफर हुआ। एस पी पूर्वी के पद पर तैनात थे। उनकी पत्नी भी Kanpur मेडिकल कॉलेज में ही डॉक्टर हैं, लेकिन क्यों खुदकुशी की कोशिश की, ये सवाल बना हुआ है। एक दोस्त ने जानकारी दी इस बात की कि उन्होंने जहर खाकर खुदकुशी की कोशिश की, जिसके बाद फौरन उन्हें इलाज उपलब्ध कराने के लिए अस्पताल ले जाया गया। कुमार अभिषेक इस वक्त जुड़ गए हैं हमारे साथ। कुमार, कुछ और अपडेट इस पर?
देखिए, ये बात बिल्कुल अब निकल करके सामने आ रही है कि ये कहीं ना कहीं पारिवारिक कलह का मामला हो सकता है, लेकिन जो पूरा महकमा है, पुलिस महकमा, इस मामले में एकदम से टाइट लिप कह सकते हैं, जिसने अपनी जुबान बंद रखी है। आ, किसी से आ, मुलाकात नहीं हो रही है। इस वक्त वो जो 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 एस पी सिटी है सुरेंद्र कुमार दास, उनकी स्थिति गंभीर बताई जा रही है और निजी अस्पताल में इस वक्त उनका इलाज चल रहा है। आला अधिकारी जो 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 जिले के हैं, Kanpur के हैं, वो मिलने आए थे और मिल करके निकले हैं और किसी तरह की कोई बातचीत उन्होंने मीडिया से नहीं की है। परिवार के भी कुछ लोग मौजूद हैं, लेकिन आ, किसी से कोई मुलाकात नहीं हो रही है। जो बात निकल करके आ रही है वो कहीं ना कहीं पारिवारिक कलह की बात जो पुलिस के अधिकारी सोर्सेज से हमें बता रहे हैं वो निकल करके आ रही है, लेकिन कोई सुसाइड नोट जैसी चीज अभी तक सामने नहीं आई है। अब देखना है कि आगे क्या आता है।
शुक्रिया कुमार आपका इस जानकारी के लिए। लेकिन जैसी जानकारी यहाँ पर कुमार हमें दे रहे थे कि पारिवारिक कलह वजह हो सकती है, हालांकि ऑफिशियली अभी तक कुछ नहीं कहा गया है, लेकिन इस तरह की खबरें निकलकर आ रही हैं वहां से। अब इन्वेस्टिगेशन जब इस मामले पर आगे होगा तो उसके बाद तस्वीर और साफ हो पाएगी।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।